आज का लेक्चर जो हमारा स्टार्ट हो रहा है वो हो रहा है hydrocarbon से, कि hydrocarbons हम किसे कहते हैं, क्या होते हैं hydrocarbons. टॉपिक से वैसे समझ में आ रहा होगा, hydrocarbons, हाइड्रोजन एंड carbon वाले जो कंपाउंड होंगे उनको हम hydrocarbon बोलेंगे, यानी जिनमें हाइड्रोजन और carbon होगा, ठीक है। बट थोड़ा सा डिटेल स्टडी इसमें करते हैं hydrocarbons के बारे में। Okay, hydrocarbons, what are hydrocarbons? तो अगर हम organic compounds की बात करें तो organic compound की शुरुआत ही hydrocarbon से हुई है, ठीक है ना। ये जो organic compound हम देखते हैं आजकल, कोई भी कंपाउंड हमें मिलता है, कोई भी कंपाउंड हम मार्केट में हम, हम देखते हैं, है ना, कोई भी केमिकल है, कोई भी organic compound है, ठीक है ना, carbon से, ठीक है। तो आप कह सकते हैं the main origin of the organic compound is hydrocarbon, यानी organic compound की शुरुआत ही किससे हुई थी, hydrocarbon से, हाइड्रोजन और carbon वाले जो, जो आपके compounds बने थे, ठीक है, उन्हीं से organic compound की शुरुआत हुई थी। अगर organic compound की जो ओरिजिनल डेफिनेशन कहें तो क्या है organic compound की डेफिनेशन, वो है the compounds consisting of carbon and hydrogen, the compounds consisting of carbon and hydrogen और their derivatives are called organic compound. यानी ऐसे कंपाउंड जिसमें क्या हो, carbon हो, हाइड्रोजन हो या उनके डेरिवेटिव्स हो, इनको हम क्या बोलेंगे, organic compounds बोलेंगे। जैसे एक organic compound मैंने ये लिखा है सी, इसमें फोर एच जुड़े हैं तो सी एच फोर है, मीन्स ये मीथेन है, क्या है, मीथेन है, तो सी एच फोर, तो ये एक organic compound है, इसमें हाइड्रोजन और carbon जुड़े हैं, मीथेन है, ठीक है, तो ये hydrocarbon है क्योंकि इसमें हाइड्रोजन और carbon जुड़े हैं, तो ये hydrocarbon भी है और organic compounds तो होगा ही, ठीक है। तो मतलब सारे के सारे hydrocarbon आपके organic compound ही तो कहलाएंगे वो, ठीक है। अब यहाँ पर डेरिवेटिव्स का मैंने क्या कहा, डेफिनेशन क्या करी है, the compounds consisting of carbon and hydrogen, यानी कंपाउंड जिनमें carbon और हाइड्रोजन हो या उनके डेरिवेटिव्स भी हों तो भी hydrocarbon, तो भी वो organic compound ही कहलाए जाएंगे, ठीक है। सपोज मैं एक हाइड्रोजन यहाँ से हटा देता हूँ, एक हाइड्रोजन की जगह मैं एक सी एल ले आता हूँ, तो ये भी एक आपका कंपाउंड बन गया, ठीक है। लेकिन ये, ये, ये भी एक organic compound है, देखो इसमें डेरिवेटिव्स आ गया, ये या तो carbon हो या हाइड्रोजन हो या उनके डेरिवेटिव्स हो, यानी उसके जगह पर कोई और लिख लिया आपने, तो C H three C L बन गया। ये क्या बन गया, this is C H three C L, ये मेथिल क्लोराइड बोलते हैं इसको, मेथिल क्लोराइड, ठीक है। तो ये C H three C L बन गया, या क्लोरोमेथेन भी इसको कह सकते हैं। या आप क्या करें, चार के चार हाइड्रोजन हटाओ, चार के चार हाइड्रोजन, इसको हम C C L four carbon tetra chloride या टेट्राक्लोरोमीथेन, क्योंकि एक सी है तो एक मेथ आता है, तो टेट्राक्लोरोमेथेन भी बोलो या carbon टेट्रा क्लोराइड बोलो इसको, ठीक है। तो इनको हम क्या कहेंगे, organic compounds, ठीक है, या hydrocarbons. Hydrocarbons क्यों कहेंगे, क्योंकि इसमें हाइड्रोजन एंड carbon से ये बने हैं। अगर उनके डेरिवेटिव्स भी आ रहे हैं तो ये भी क्या कहलाएँगे आपके ऑर्गेनिक। तो सबके सभी क्या हैं आपके organic Compounds, ठीक है। तो आज हम स्पेसिफिकली hydrocarbons पे स्टडी कर रहे हैं, मीन्स जिनमें केवल हाइड्रोजन एंड carbon हो, ऐसे Compounds पे स्टडी करेंगे hydrocarbons. तो अगर हम hydrocarbons देखें बच्चों, hydrocarbons हमें टू टाइप्स के hydrocarbons मिलते हैं। पहला सैचुरेटेड hydrocarbon, दूसरा अनसैचुरेटेड hydrocarbon, ठीक है। सैचुरेटेड hydrocarbons को हम पैराफिन्स भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पैराफिन्स भी बोलते हैं, मीन्स लेस रिएक्टिव। क्या बोलेंगे? लेस रिएक्टिव। यानी सैचुरेटेड hydrocarbon को हम क्या बोलते हैं? पैराफिन्स या लेस रिएक्टिव, या ऐसे hydrocarbon जो लेस रिएक्टिव होते हैं उन्हें सैचुरेटेड hydrocarbon हम कहेंगे। तो ये डेफिनेशन भी हो जाएगी। What are saturated hydrocarbon? Saturated hydrocarbons are less reactive hydrocarbon, यानी जो कम रिएक्टिव वाले hydrocarbon होंगे उनको हम सैचुरेटेड hydrocarbon बोलेंगे या पैराफिन्स बोलेंगे या एल्केन भी बोलते हैं इनको, A L K A N E, alkane, तो एक ही बात है। एल्केन बोलो या पैराफिन्स बोलो या सैचुरेटेड hydrocarbon बोलो, ठीक है, ये तीनों एक ही चीज़ है। अनसैचुरेटेड hydrocarbon carbon को हम बोलते हैं ओलिफिन्स। क्या बोलते हैं? ओलिफिन्स। ओलिफिन का मतलब होता है, ओलिफिन्स का मतलब होता है मोर रिएक्टिव, जो ज़्यादा रिएक्टिव होंगे, यानी जो ज़्यादा रिएक्टिव होंगे means the hydrocarbon which are more reactive are known as unsaturated hydrocarbon. कभी कभी डिफाइन करने के लिए आ जाता है तो आप कर सकते हैं define, means the hydrocarbon which are less reactive are known as saturated hydrocarbon. और अनसैचुरेटेड hydrocarbon आपके दो टाइप के होते हैं, alkene and alkyne, alkene and alkyne, ठीक है, बात समझ में आ गई? ओके। यानी जिन hydrocarbons में carbon और carbon के बीच में डबल बॉन्ड होगा उनको हम एल्कीन बोलेंगे, और जिन hydrocarbons में carbon carbon के बीच में ट्रिपल बॉन्ड होगा उनको हम एल्काइन बोलेंगे, और जिन hydrocarbon में carbon और carbon के बीच में सिंगल बॉन्ड होगा उनको हम क्या बोल देंगे? एल्केन बोल देंगे। बात समझ में आ गई? तो एल्केन, एल्कीन, एल्काइन समझ में आ गया। ये तीनों hydrocarbons हैं, बॉन्ड्स का थोड़ा डिफरेंस इसमें रहता है, यहाँ सिंगल, यहाँ डबल, यहाँ ट्रिपल। बात समझ में आ गई? क्लियर है? अब चलते हैं हम कुछ general formula of the organic compound, यानी जो organic compound सारे होंगे उसमें एल्केन आएँगे, एल्कीन आएँगे, एल्काइन आएँगे, या उनके डेरिवेटिव्स भी आएँगे, जैसे सी एल आ गया जी, कहीं पर, कहीं पर ओ एच आ गया, कहीं पर कुछ और आ गया। इन सब की हम नेमिंग करते हैं, सॉरी वो जनरल फार्मूला डिसाइड करते हैं। General formula of the organic compound, organic compound का general formula क्या होता है, ठीक है। तो सबसे पहले एल्केन, तो अगर एल्केन का अगर general formula देखें वो होता है C N H two N plus two, ये general formula है, C N H two N plus two. यहाँ पर एन मीन्स कोई भी नंबर रख सकते हैं, सपोज मैं एन की जगह यहाँ पर वन रखूँ तो क्या बन जाएगा, C one H two one जा two plus two means H four बन जाएगा, बनेगा नहीं? एन की जगह वन रखा तो सी वन हो जाएगा, और एच देखो टू एन है ना, two N means two multiply one, two multiply one plus two, ये प्लस टू। अब इसको करो जरा, फॉर सॉल्व करो। सी वन का मतलब सी एक ही है, एच कितना हो गया फिर टू वन जा two, two plus two four, तो सी एच फोर। तो ये पहला, पहला एल्केन बन जाता है आपका। ये आपका पहला एल्केन है जिसको हम बोलेंगे मेथेन। क्या बोलेंगे? क्योंकि सी वन आ रहा है, एक Carbon को मेथ बोलते हैं, टू Carbon, मैंने सब रूट वर्ड्स बताए आपको। टू Compounds होंगे उनको एथ, थ्री Carbon को प्रॉप, फोर Carbon ब्यूट, आता ही नहीं आता। तो यहाँ पर एक Carbon तो उसको मेथेन बोलते हैं। फॉर्मूला बताओ एथेन का फॉर्मूला। तो एथेन में Carbon कितने होते हैं? टू होते हैं। क्या होते हैं? Carbon टू होते हैं ना, एथ टू में आता है। तो इसका मतलब एन की जगह कितना रखेंगे आप यहाँ पे? टू रखो, टू रखो एन की जगह, तो बन जाएगा सी टू, इसमें रखो C two H two two जा four plus two six, H six बन जाएगा। एक C two H two two जा four plus two six, C two H, ये एथेन का फॉर्मूला बन जाएगा। ये क्या है आपका? Ethane, ethane, E S T H A N E, ethane. बात समझ में आ गई? क्लियर है? अगर सपोज मैं आपसे बोलूँ हेक्सेन का फॉर्मूला बताओ, हेक्सेन में, हेक्सेन का मतलब Carbon कितने होंगे उसमें? सिक्स होंगे। तो एन की जगह कितना रख दोगे आप? एन की जगह कितना रख दोगे? सिक्स रख दोगे। यहाँ पे एन की जगह सिक्स रख के चेक करो, हेक्सेन का फॉर्मूला मिल जाएगा आपको। एन की जगह सिक्स रखो तो आपका सी सिक्स आएगा, सी सिक्स, एच कितने हो जाएंगे? सिक्स टू या ट्वेल्व प्लस टू फोर्टीन, यानी एच कितने हो जाएंगे? फोर्टीन। तो सी सिक्स एच फोर्टीन, ये क्या है आपका? हेक्सेन है। ठीक है, तो इस प्रकार से आप एल्केन के फॉर्मूले निकाल सकते हैं। ये जनरल फार्मूला है, इससे आप अलग अलग एल्केन बना सकते हैं। सी वन रखो, एन की जगह वन रखे, टू रखे, थ्री रखे, कोई भी बना सकता है। ठीक है, ओके। अब हम चलते हैं सेकेंड टाइप के एल्कीन। एल्कीन का जनरल फार्मूला, एल्कीन मीन जिसमें Carbon और Carbon के बीच में डबल बॉन्ड होगा, इनका जनरल फार्मूला होता है C N H two N. क्या होता है? C N H two N. अब यहाँ पर जो एन रखेंगे ना आपको, एन को वन नहीं रख सकते आप यहाँ पे, यहाँ पे एन वन से स्टार्ट नहीं होगा, एन कितने से स्टार्ट होगा? टू से। एन is equal to one नहीं रखेंगे वो वैलिड नहीं होगा। अगर एन आपने वन रखा तो सी वन एच टू यानी सी एच टू, तो सी एच टू कोई बनता ही नहीं है। देखो आपको सपोज आपने एन की जगह वन रख दिया यहाँ पे, तो क्या बनेगा? C one H two one जा टू, यानी सी एच टू। तो C one H two mean C H two बनना है, तो सी एच टू तो कुछ बनेगा ही नहीं, क्योंकि Carbon, Carbon की वैलेंसी फोर होती है, तो यहाँ पर तो Carbon के साथ दो ही हाइड्रोजन जुड़े हैं, सी एच टू है, Carbon के साथ दो ही हाइड्रोजन जुड़े, दो हाइड्रोजन, तो Carbon की वैलेंसी फोर होती है, तो ये तो अनबैलेंस के बीच में डबल बॉन्ड आ रहा है, Carbon Carbon, तो दो Carbon यानी N is equal to two से आप स्टार्टिंग करेंगे इसमें। तो सपोज मैंने एन is equal to to से, एन is equal to मैंने टू से स्टार्टिंग करा तो हो जाएगा C two, N is equal to से करा सी टू, एच कितने हो जाएंगे? टू टू जा फोर, एच फोर। तो ये पहला एल्कीन बन जाता है, ये पहला नंबर का एल्कीन है सी टू एच फोर, जिसको क्या बोलेंगे हम? जिसको बोलते हैं हम एथीन, क्योंकि सी, सी टू में एथ आता है। अब यहाँ पर डबल बॉन्ड आएगा ना आपका, क्या आएगा यहाँ पर डबल बॉन्ड, कैसा आएगा देखो, ये दो सी ले लिया आपने, सी डबल बॉन्ड सी, ठीक है। अब यहाँ पर हाइड्रोजन जोड़ो, दो हाइड्रोजन इधर जोड़ो, दो हाइड्रोजन इधर जोड़ो, तो देख सकते हैं यहाँ पे फोर हाइड्रोजन, तो four hydrogen C, C two H four हो गया। तो पहला आपका एल्केन बनता है क्या, एथीन। क्या बोलेगा उसको आप? एथीन। अगर सपोज मैं आपसे बोलूँ ब्यूटीन का फॉर्मूला निकालो, तो ब्यूटीन, तो ये फॉर्मूला यूज मत करना, ये ब्यूटेन के लिए नहीं, ब्यूटेन के लिए नहीं, ब्यूटेन के लिए ये वाला आएगा। मैं आपको बोल रहा हूँ ब्यूटीन, ब्यूटीन ईन आ रहा है, तो ब्यूटीन मीन्स एल्कीन आ रहा है, एल्कीन के लिए ये वाला फॉर्मूला होगा। तो ब्यूटीन का फॉर्मूला, तो ब्यूटीन में सी कितने होते हैं? फोर होते हैं। तो रखो एन की जगह फोर रखो, एन की जगह फोर रख के देखो तो सी फोर हो जाएगा। एच कितने हो जाएंगे चेक करो, फोर टू जा eight, H eight, C four H eight, ये ब्यूटीन कहलाएगा। क्या कहलाएगा? ब्यूटीन। बात समझ में आ गई? कुछ भी सपोज आपको बोलो पेंटीन या प्रोपीन का फॉर्मूला निकालो, तो प्रॉप में carbon कितने होते हैं? प्रॉप में थ्री carbon होते हैं, तो एन की जगह थ्री रखो, यहाँ पे एन इज इक्वल टू थ्री रखो तो कितना आएगा? सी थ्री एच सिक्स हो जाएगा, थ्री टू सी थ्री एच सिक्स, वो प्रोपीन बन जाएगा। बात समझ में आ गई? तीसरे टाइप के आपके hydrocarbon है एल्काइन। अब एल्काइन का general formula हम लिखेंगे क्या होता है? C N H two N minus two, ये एल्काइन का general formula होता है, C N H two N minus two. यहाँ पर एन इज इक्वल टू कितने से स्टार्टिंग करोगे आप? ऑब्वियसली वन से तो कर नहीं सकते क्योंकि carbon इक्वल टू यहाँ पे कितने से स्टार्ट करेंगे? टू से। तो क्या होता है एन इज इक्वल टू रखेंगे तो पहला वाला आपका एल्काइन मिल जाएगा। तो सी टू एच कितने हो जाएंगे? टू टू जा फोर माइनस टू, यानी सी टू एच टू। क्या बन गया? सी टू एच टू। इसका अगर आप स्ट्रक्चर बनाए तो ऐसे बनेगा, सी सी ट्रिपल बॉन्ड आएगा, एल्काइन है, और दो एच जोड़े, एक एच यहाँ जोड़ दो, एक एच यहाँ जोड़ दो, ये बन गया आपका। दो carbon में एथ आता है तो एथाइन आ जाएगा, एक ट्रिपल बॉन्ड में आइन आता है तो एथाइन, तो ये पहला आपका एल्काइन बन जाएगा। तो इस प्रकार से general फॉर्मूले थे आपके किसके? hydrocarbons के, एल्कीन के, एल्केन, एल्कीन, एल्काइन के general फॉर्मूले थे। अब कुछ अदर ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं उनके general फॉर्मूले देखते हैं हम। जैसे आपका एल्कोहल है, एल्कोहल में आपको पता है ओ एच बॉन्ड आता है। एल्कोहल कहाँ पर आएगा? जहाँ पर ओ एच आ रहा होगा, ठीक है। तो एल्कोहल का general formula होता है C N H two N plus one O H, C N H two N plus one O H, ठीक है। तो एन की जगह वन रख के देखो पहला एल्कोहल मिल जाएगा आपको। एन की जगह वन रखो तो क्या हो जाएगा? सी वन, यानी सी, ये देखो पहला एन की जगह वन रखो तो सी वन हो जाएगा, सी एच कितने हो जाएंगे बताओ? टू वन जा टू प्लस वन थ्री, यानी सी एच थ्री और साथ में ओ एच भी जोड़ना है तो C H three O H. ये आपका पहला एल्कोहल मिल गया। मेथेनॉल हो गए, carbon एक आ रहा है ना, तो मेथेनॉल क्या हो गए? मेथेनॉल, ठीक है। अगर सपोज मैं आपसे बोलूँ आप इसका फॉर्मूला निकाल के दिखाइए मुझे, किसका? एथेनॉल का निकाल के दिखाइए। तो एथ में carbon कितने रखने पड़ते हैं? टू, एथ टू में आता है ना, हाँ। Carbon की जगह यहाँ पर टू रखो, एन की जगह टू रखो तो सी टू हो जाएगा, सी टू एच कितने हो जाएंगे बताओ? देखो टू टू जा four plus one five, H five O H, ये बन गया एथेनॉल, ठीक है, C two H five O H. अगर सपोज मैं आपसे बोलूँ आप प्रोपेनॉल का निकालें तो प्रॉप में carbon कितने होंगे? थ्री होंगे, तो सी एन की जगह थ्री रखो आपने, एन की जगह आपने थ्री रखा तो एच कितने हो जाएंगे? थ्री टू जा सिक्स।
है है ना। अगर मैं आपसे बोलूँ ब्यूटेनॉल का फॉर्मूला निकाले तो ब्यूटेनॉल क्या हो जाएगा, ब्यूट में, ब्यूट में किस एन की जगह फोर रखो तो सी फोर एच कितने हो जाएंगे, फोर टू जा eight plus one nine, C four H nine O H, butanol बन जाएगा, ठीक है। ये जनरल फार्मूला फॉर एल्कोहल है। अब जनरल फार्मूला फॉर एल्डिहाइड का जनरल फार्मूला देखा, एल्डिहाइड का जो फंक्शनल ग्रुप होता है एल्डिहाइड सी एच ओ, जहाँ पर फंक्शनल ग्रुप आता है उसको एल्डिहाइड बोलते हैं। क्या बोलते हैं, एल्डिहाइड। तो एल्डिहाइड का जनरल फार्मूला होता है आपका C N H two N plus one C H O, C N H two N plus one C H O. यहाँ पर नंबरिंग आप एन की जीरो से करेंगे, कहाँ से करेंगे, जीरो से। तो एन की जगह जीरो रखो तो ये तो जीरो हो जाएगा, एन की जगह जीरो रखो तो सी जीरो एच कितने हो जाएंगे, टू जीरो जा जीरो प्लस वन एच, एक खाली एच एच बनेगा और सी एच ओ साथ में ये आ गया ये, इसका मतलब सी जीरो इसको हटा सकते हैं आप, तो एच सी एच ओ ये पहला आपका एल्डिहाइड मिल गया, एच सी एच ओ ये, ये है H C H O, C double bond O H H, H C H O, इसको बोलते हैं हम फॉर्मेल्डिहाइड या मेथेनल, अल आता है इसमें ना, आई यू पी एस सी में इसको मेथेनल बोलते हैं, सी वन आ रहा है, एक carbon आ रहा है ना, तो मेथेनल हो जाएगा। बात समझ आ गई। तो एन is equal to zero से स्टार्ट करा, now N is equal to one रख के स्टार्ट करो, अगला आपको एल्डिहाइड मिल जाएगा। N is equal to one रखे तो यहाँ पर रखो तो सी वन यानी सी आ गया, एच कितने हो जाएंगे, टू वन जा टू प्लस वन थ्री, यानी सी एच थ्री और ये क्या हो जाएगा C H O, C H O. आप देख सकते हैं यहाँ पे क्या हो जाएगा, एथेनल, ये carbon दो आ रहे हैं ना, ethanal, C H O group में अल आता है तो एथेनल हो जाएगा, ये एथेनल का फॉर्मूला आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आप अलग अलग एल्डिहाइड के फॉर्मूले निकाल सकते हैं, ठीक है। अगला देखो, अगला है कीटोन। तो कीटोन फंक्शनल क्या होगा, सी डबल बॉन्ड ओ होता है, <clears throat> इसको कीटोन बोलते हैं। कीटोन में ओन आता है, क्या आता है, आई यू पी ए सी नेम में ओन आता है, ठीक है। कीटोन का जनरल फॉर्मूला है C N H two N O, C N H two N O, ठीक है। अब स्टार्टिंग करेंगे यहाँ पर N is equal to three से, वन के लिए वैलिड नहीं है, टू के लिए वैलिड नहीं है, क्योंकि already one two three carbon चाहिए आपको तब कीटोन बनेगा ना, वन carbon टू carbon एक carbon यहाँ भी जुड़ा होना चाहिए, थ्री carbon. तो N is equal to three से स्टार्ट करेंगे, तो N is equal to three को तो क्या बनेगा, पहला, पहला आपका कीटोन बन जाएगा सी थ्री, क्या बनेगा बताओ, सी थ्री, एच कितने बनेंगे, थ्री टू जा सिक्स, एच सिक्स, एच सिक्स और ओ, साथ में ओ है, ओ बन जाएगा C three H six O, ये पहला आपका कीटोन बन गया। सी थ्री में क्या होता है, सी थ्री में एथ आता है, मैथ आता है, प्रॉप आता है, प्रॉप आता है, प्रोपेनोन हो जाएगा, क्या हो जाएगा, प्रोपेनोन, ये है सी थ्री इस प्रकार से इसका स्ट्रक्चर बन जाएगा। सी थ्री आ गए, बीच में double one C S three C S three इधर से ऐसे जुड़ जाएगा। ये प्रोपेनोन का structure C three H six O का स्ट्रक्चर ठीक है, बात समझ आ गई। ऐसे ही आप ब्यूटेनोन का बना सकते हैं। सी की जगह फोर रखेंगे, एन की जगह फोर रखो तो क्या हो जाएगा, C four H eight O, C four H eight O, इसका स्ट्रक्चर भी बना लेना आप, ठीक है। ऐसे ही पेंटेनोन का बनाओ तो सी एन की जगह five, C five H ten O बन जाएगा, C five H ten O pentanone हो जाएगा, ठीक है। तो अलग अलग के स्ट्रक्चर भी बना सकते हैं आप, फॉर्मूला भी लिख सकते हैं। अगला अगला आपके Organic Compounds होते हैं कार्बोक्सिलिक एसिड। <clears throat> इसमें ग्रुप क्या होता है, सी ओ ओ एच ग्रुप को हम बोलते हैं कार्बोक्सिलिक एसिड। क्या होता है इसमें, बीच में सी डबल बॉन्ड होता है, इधर को carbon, एक ही तरह को carbon चेन जुड़ी रहती है, इधर को खाली फंक्शनल ग्रुप होता है सी ओ ओ एच। कीटोन में दोनों ओर carbon चेन जुड़ी रहती है, इसमें एक ही और carbon चेन जुड़ी रहेगी, एक ही और carbon चेन, ठीक है। तो बात समझ में आ गई। तो H C double bond O O H हो जाएगा। तो अगर इसका general C N H two N plus one C O O H, ये कार्बोक्सिलिक एसिड का general formula है। एन is equal to यहाँ कहाँ से स्टार्टिंग करेंगे, इसमें जीरो से स्टार्टिंग करेंगे। तो एन की जगह जीरो रखो तो क्या हो जाएगा, ये तो जीरो हो गया, तो बना क्या एच, ये भी जीरो, तो एच वन यानी एक एच बना, H C O O H बन गया। क्या बन गया, H C O O H. C N की जगह अगर आपने जीरो रखा तो ये जीरो हो गया ना, ये जीरो हो गया, तो खाली एच बनेगा, एक वन बनेगा, तो एच सी ओ एच, ये पहला वाला कार्बोक्सिलिक एसिड बनता है। इसको क्या बोलते हैं हम, carbon एक आ रहा है तो मेथेनोइक एसिड, इसमें ओइक आता है ना, ओइक एसिड, तो ये मेथेनोइक एसिड हो जाएगा। सी वन आ रहा है तो मेथेन ओइक एसिड, मेथेनोइक एसिड हो जाएगा, ठीक है। अगर मैं आपसे बोलूँ एथेनोइक एसिड का फॉर्मूला निकालो तो एथ में कितना रखने पड़ेंगे आपको, एन कितना रखना पड़ेगा, एन कितना रखना पड़ेगा, <laughs> एन कितना रखना पड़ेगा यहाँ पे, वन रखोगे ना, जब आप एन जीरो रखोगे तो मेथेनोइक एक carbon पहले ही आ जा रहा है, जब N is equal to one रखोगे तब दो carbon मिल जाएंगे आपको यहाँ पे, ये समझ बात आई। तो एन is equal to आप वन रखेंगे यहाँ पे, टू नहीं रखेंगे। आप सोचेंगे यार एथ में तो carbon टू होते हैं, एन की बात चल रही है यहाँ पे, एन को वन रखेंगे तो अपने आप carbon टू बन जाएंगे, क्योंकि एक carbon ये मिलेगा, एक carbon ये मिल जाएगा आपको, समझा नहीं। तो एन की जगह टू रख के चेक करें, एन की जगह टू रखो तो आपका आ जाएगा सी टू, सॉरी एन की जगह वन रख के कह रहा हूँ मैं, एन की जगह वन रख के चेक करो तो क्या हो जाएगा, C one H C one हो गया, एच कितने होगा, टू वन जा टू, टू प्लस वन थ्री, यानी सी एच थ्री, और साथ में क्या जोड़ना है, सी ओ एच जोड़ना है, तो साथ में सी ओ ओ एच, तो ये बन गया आपका carbon दो आ गए तो एथेनोइक एसिड हो गया। Carbon दो में carbon में एक दो carbon में एथ आता है तो एथेन आया, ओइक एसिड आ गया तो एथेनोइक एसिड हो गया। तो ये कार्बोक्सिलिक एसिड के general formula था। बात समझ में आ गई, क्लियर है ना। तो एक प्रकार से समराइज कर लेते हैं। देखो एल्केन करा, एल्केन का general formula C N H two N plus two, alkene का C N H two N, N is equal to two से स्टार्टिंग करेंगे यहाँ। Alkyne C N H two N minus two, N is equal to यहाँ भी टू से स्टार्टिंग होगा। अल्कोहल का general formula C N H two N plus one O H, N is equal to one से स्टार्टिंग करेंगे।
Aldehyde C N H two N plus one C H O, N is equal to zero से स्टार्टिंग करेंगे पहला एल्डिहाइड लाने के लिए। Ketone N is equal to three से स्टार्टिंग करेंगे, formula is C N H two N O. Carboxylic acid C N H two N plus one C O H, N is equal to यहाँ पे किससे स्टार्टिंग करेंगे, जीरो से स्टार्टिंग करेंगे। ठीक है बच्चों, तो ये थे आपके general formula of some organic compound. Organic compound में हाइड्रो hydrocarbons भी हमने किए तीन टाइप के, और उसमें दूसरे टाइप के उनके डेरिवेटिव। डेरिवेटिव में जैसे ओ एच, कहीं पर ओ एच फंक्शनल ग्रुप आ गया था, कहीं पर एल्डिहाइड आ गया था, कहीं पर कीटोन आ गया था, है ना। तो ये इनको हमने जनरल फार्मूला इनका सबका निकाला। ठीक है डियर, ओके then.